आज हम देखेंगे कि Battle of Money गेम को खेला कैसे जाता है Battle of Money गेम एक investment गेम है जिसमें कई तरीके के investment दिखाये जाते हैं जैसे Gold, Shares, Business और Risk Card आपको इस गेम में एक Main Board मिलेगा 9 Green और Red Cards मिलेंगे 12 Business Cards मिलेंगे 16 Risk Cards 1 Sand Timer यानि R Glass 4 Token, 2 Dices Money Notes, Gold, Shares Certificate और एक game की sheet मिलेगी जिसमें numbers दिये रहते हैं इस game को objective ही है कि चीजों को खरीदिये, बेचिये, profit collect करिये और सामने वाले को bankrupt करिये जो player आखरी तक रहता है वही इस game को जीतता है game की शुरुआत में हर player को 27,000 cash, एक refusal card, एक player card, एक bank loan card और एक token choose करने को दिया जाएगा सभी players अपनी tokens को start option पर रखेंगे और सब players बारे बारी करके इन dices को fake एगा जिसका highest number आता है इस game की शुरुआत को वही करेगा start करने से पहले एक बात को ध्यान रखेंगे जब game start होगा तो ये timer भी on हो जाए और players dice फेकेंगे जिसे 3 और 4 आया 1,2,3,4 जो dice value में आयेगा उतने steps वह आगे बढ़ते रहेंगे और जो option पर लिखा होता है वो आपको follow करना होता है इस game में आपको 4 चीज़े खरीदनी होती है gold, shares, business card और risk card अब हम green और red card के बारे में बात करेंगे जब इस hour glass की sand finish हो जाती है तो कोई भी एक player इस green card की गड़ी से सबसे उपर वाला card उठाएगा उसको पल्टेगा और जो information लिखी है वो सभी players को follow करनी होती है follow करने के बाद इसको वापस गड़ी में रख दिया जाता है कुछ इस तरीके से और इस hour glass को दुबारा start कर देंगे और players दुबारा dice fake की आगे बढ़ेंगे जब यह hour glass फिर से finish होगा तो players वही process follow करेंगे card को खोलेंगे पढ़ेंगे और उसे गड़ी के नीचे रख देंगे अगर किसी green card पे यह लिखके आ जाए start red card इसका मतलब है कि अगली turn में जब hour glass finish होगा तो green card की बजाए red card को खोला जाएगा और अगर किसी red card में यह लिखके आ जाए start green card तो इसका मतलब है कि green card की red card over हो गया और अब timer finish होने के बाद अब green card खोला जाएगा players इस game में gold और shares भी खरी सकते हैं जब वो किसी buy option पे गिरते हैं वो दोनों चीज़े एक साथ खरी सकते हैं या फिर दोनों एके करके भी खरी सकते हैं इस game के अंदर दो meters बने हुए gold meter और share meter यह current price reflect करते हैं जैसे इस समय ही price 3000 चल रहा है इनके prices जो हैं वो green और red card से ही change होते हैं प्लेयर्स गोल और share को उसी rate पे sell करेंगे जो rates इन meters पे दिखे लिखे हुए हैं इन meters पे जो rate लिखा होता है वो per one lot का rate होता है और प्लेयर्स एक बार में तीन lot की खरी सकते हैं एक्जाम्पल अगर वो इस माल लिजे इस buy option पे गिरें उन्होंने तीन lot ये खरीता अगर उन्हें तीन lot से जादा खरीतना है तो उन्हें दो बार buy option पे गिरना पड़ेगा एक पर इधर तीन lot करीते और फिर इधर तीन lot करीते हैं यानि 3 प्लस 3 6 lots हो गए प्लेयर्स कभी भी gold और shares को sell कर सकते हैं बैंक को और buy option पे गिरने पे कंपल सरी नहीं है कि आपको gold और shares को खरीदना ही खरीदना है आपको इस game में एक game sheet भी गई जिसमें बहुत सारे numbers लगे हुए आपको इन numbers को निकाल के और इन numbers को यहां place करना है ताकि ये rates उपर नीचे हो सके अब हम बात करेंगे कि इन meters के prices change कैसे होते हैं जब भी sand timer में इसकी sand finish होगी कोई भी एक player green card को खोलेगा उसे पलटेगा और उसमें लिखा हो रहता है decrease gold by 400 and increase shares by 400 तो shares के भाव को 300 से बढ़ाके ये हो जाएगा 3400 और यहां 3000 है और ये 400 रुपए से गिर गया है तो ये rate हो जाएगा आपका 2600 यानि ये 6 और ये तो इन numbers की मदद से आप rates को उपर नीचे कर सकते हैं अब हम बात करेंगे business cards के बारे में players इस game में business भी cards खरीट सकते हैं ये सभी business cards auction पे होते हैं या कि न्यानी की निलामी जैसे ही कोई player किसी business card पे land करता है उसी time पे इसकी निलामी स्टार्ट हो जाती है auction जो है वो base price से स्टार्ट रहेगा ये base price इसी board पे ही लिखा रहता है जो भी निलामी लगेगी वो 100 के multiples पे ही लगेगी जैसे इसकी लगेगी 2100, 2200 और 2300 जो ख्लाड़ी सबसे ज़्यादा बहुँ लगाता है वो card उसको मिल जाता है अगर किसी player को bidding लगाने का मन नहीं है तो वो simple out बोल सकता है और bidding लगाना compulsory नहीं है business card को खरीदने का फायदा ये होता है कि आप उससे profit कि आप 200 रुपीज profit कले कर सकते ये profit आप तब कले करेंगे जब सामने वाला कोई भी player start option पे land करता है या इसको cross करता है आप उन सभी business cards के profit को कले करेंगे जो आपने खरीदे हुए हैं अगर आपने एक से ज़ादा business cards खरीदे हुए हैं तो आप 2 या 3 profits को जोडेंगे और सामने वाले से उसी time पे collect करेंगे जब वो start option पे land कर रहा है या उसे cross कर रहा है अगर आपको business card को बेचना है तो या तो आप player से trade कर सकते हैं या फिर bank को बेच सकते हैं अगर bank को बेचेंगे तो bank आपको सिर्फ base price ही देगा अब हम बात करेंगे risk cards के बारे में risk cards compulsory cards होते हैं और ये green या red card के तुरू ही खुलते हैं और ये किसी specific player के नाम पर ही खुलते हैं और जिसके नाम पर ये खुलते हैं उस player को इसे खरीदना जरूरी होता है total 4 risk cards एक particular player के नाम पर खुलेंगे और हर player और हर risk card की cost 10,000 रूपीज होती है यानि total 40,000 रूपीज के risk cards players को खरीदने होते हैं अब हम बात करेंगे risk card के back side के बारे में जैसे कि यहाँ पर हमने देखा कि ये इसका price लिखा हुआ है आप 1000,000 किस player के नाम पर खुला हुआ है player 1 के नाम पर खुला हुआ है यह आप यहाँ देख सकते हैं अच्छा risk cards के फाइदे क्या होते हैं कि अगर आप risk card खरीद लेते हैं तो आप सामने वाले से profit कलेकर सकते हैं वो कैसे अगर आपने एक risk card खरीदा हुआ है तो आप 500 रूपीज गरेंगे टोटल दो खरीदा है तो आप 1000 कलिक करते हैं टोटल profit अगर आपने ही नाम के तीन खरीद लिए तो 2000 अगर चारों खरीद लिए तो 4000 आप टोटल profit कलिक करेंगे ये profit आप वैसे ही collect करेंगे जैसे आप business cards में collect करते दें जब सामने वाला start option पे या उसे cross करता है risk cards को जो resale value वो से 1000 और इसे सिफ bank को बेचा जा सकता है किसी भी players के साथ trade नहीं करा जा सकता है अब हम refusal card के बारे में बात करेंगे हर player को एक refusal card मिलता है जिसे वो तब use कर सकता है जब उसे कोई एक risk card नहीं खरीदना हो ध्यान रहे player इसे एक ही बार use कर सकते हैं और इसके use करने पे जो risk card खुला था उनके नाम पे वो वापस गड़ी में चला जाता है और bank को वापस refusal card दे दिया जाता है अब हम बात करेंगे bank loan के बारे में हर player को एक bank loan मिलता है 6,000 का जो उसे वो कभी भी use कर सकता है इस loan की repayment 8,000 होती है और इसे उसे चार installment में pay करना होता है 2,000 each जब भी कोई player इस bank loan को लेता है तो bank उसे 6,000 रुपीज cash देता है और साथ में interest due के 4 cards देता है 2,000 each के अगर किसी green और red card में ये लिखके आजाए interest due word लिखके आजाए तो इसका मतलब है जिन जिन players ने loan लिया हुआ है उन्हें अपनी एक किस चुकाने का time आ गया है और उन्हें immediately 2,000 रुपीज और interest due का एक card बैंक को वापस करना होता है जैसे मान लिजिए ये R glass over हुआ और मैंने ये green card उठाया और इसके पीछे लिखा हुआ है interest due इस मीन जिसने लोगों ने loan लिया है वोने immediately 2,000 रुपीज और एक interest due card बैंक को देना होगा अगर वो नहीं देते हैं तो उसी समय bankrupt हो जाएंगे के बारे में अगर किसी player का token इस option पे आके गिरता है तो वो कुछ surprise पैसे earn कर सकता है यहाँ पे player एक number सोचेगा सबको बताएगा और फिर dice को फेकता है अगर वही number आ गया तो वो bank से उस number का 200 times collect करेगा अगर किसी player का token इस safe house option पे गिरता है इस option का मतलब है कि आप एक chance के लिए इस house पे रुख सकते हो और आपको आगे बढ़ने की कोई जरूरत नहीं है अगर किसी player का token इस option पे गिरता है जो है throw the dice and move ahead तो आप बस dice फेकेंगे जितना number आता है अब उतने steps आगे चले जाते है और अगर आप किसी इस option पे गिरते है throw the dice and move back तो आप dice फेकेंगे और उतने steps पीछे आजाते है अगर किसी player का token stop until you roll even पे आता है इस आप तभी आगे बढ़ सकते हैं जब तक आपके dice का total even number नहीं होता है Hi everyone, उमीद करता हूँ कि आपको ये video अच्छे समझ में होगा इनी case अब को प्रावलम है तो गेम के back में एक helpline number दिया हुए आप उसे call कर सकते हैं और हमारे हैं कुछ और भी titles हैं इसे की first product है हमारा part निसमें कि हम blindfold होके words बनाते हैं एक और interesting game है उसके बाद एक unscrramble जिसमें हम word को break करते हैं कैसे एक बड़े से words को किते सारे छोटे words में हम break कर सकते हैं और एक हमारा आता है नई guest tenant और landlord की उपर ये बटकते हैं आप जरूर इजे ट्राइब करेंगे बहुत ही exciting game